जरा सोचो, दुबई की गर्माहट वाली धूप में चमकता हुआ अरेबियन गल्फ का नीला पानी अचानक समुद्र से एक नजारा उभडता है, एक ऐसी सनरचना जो इतनी शांदार, इतनी लुभावनी है कि यह शहर के क्षितिज को ही नया रूप दे देती है यह है बुर्ज अल अरब, दुबई का आइकॉनिक सेल शेप्ट होटेल, जो लक्षुरी और आर्किटेक्ट्रल ब्रिलियन्स का प्रतीग है एक आर्टिफिशल आइलेंड से, समुद्र तट से, 280 मीटर की दूरी पर बना, बुर्ज अल अरब सिर्फ एक होटेल से बढ़कर है यह महत्वा कांख्षा का एक स्टेटमेंट है, एक ग्लोबल डेस्टिनेशन के रूप में दुबई के उद्भव का प्रतीग है 1999 में अपनी भव्य शुरुवात के बाद से, बुर्ज अल अरब ने अपने डिस्टिंक्टिव सेल इंस्पायर डिजाइन से पूरी दुनिया को मंत्र मुग्ध कर दिया है आर्किटेक्ट टॉम राइट के दिमाग की उपच, यह आर्किटेक्ट्रल मास्टरपीस खुद दुबई का परियाए बन गया है बुर्ज अल अरब केवल ठहरने की जगह नहीं है, यह एक एक्सपीरियंस है, अद्वितिय विलासिता और भव्यता की दुनिया की आत्रा है एक ग्रेसफल धाव, जो एक पारंपरिक अरबी सेलिंग वेसल है, सिप्रेरित होकर, बुर्ज अल अरब का डिजाइन, दुबई की सम्रिद्ध समुद्री विरासत का प्रमाण है इसका अनोखा सेल शेप्ट सिलुएट न केवल दिखने में मनभावन है, ये एक फंक्शनल परपोस भी पूरा करता है सेल के दो पंक बाहर की ओर फैले हुए हैं, जिससे एक विशाल एट्रियम बनता है, जो होटेल के मूल भाग का निर्मान करता है ये डिजाइन प्राक्रतिक रोशनी को अंदर तका आने देता है, जिससे दिन के समय आर्टिफिशल इलूमिनेशन की आवश्यक्ता कम हो जाती है एक चमकदार सफेद कपड़े से ठका हुआ, सेल हवा में लहराता हुआ प्रतीत हुता है, जो स्थिर रहते हुए भी गती का भ्रम पैदा करता है बाहरी भाग को एक कॉरिग्राफ्ट लाइटिंग सिस्टम द्वारा और भी निखारा देता है यह सिस्टम सूर्यास्थ के बाद बुर्ज अल अरब को रंगों के कलेडो स्केट में रोशन रखता है, इसे एक मनियखत नजारे में बदल देता है बुर्ज अल अरब के अंदर कदम रखें और आपका स्वागत अद्वितिय वैभव की दुनिया से होता है ट्रडिशनल होटेल लॉबीज को भूल जाई यहां आपको एक एट्रियम मिलेगा जो एक 180 मीटर की उंचाई तक जाता है जो जीवन तरंगों, जर्नों और इंट्रिकेट मुजैक से सजा हुआ है हाथ से बुने हुए कालीनों से लेकर सोने की पत्ती वाले लहजे तक हर विवरन एक्स्ट्राविगेंस की कहानी कहता है होटेल में 202 डूपलेक्स सुीट्स है जो हर तरह के आराम और विलासिता का प्रमाण है कलपना कीजिये कि अरेबियन गल्फ के पैनोरामिक व्यूज के साथ जागना सूरज आसमान को सोने और नारंगी रंग में रंग रहा है हर सुीट में फर्ष से छट तकी खिड़किया है जो दुबई के समुद्र तटके अनिंटरॉप्टिड विस्टर्स प्रदान करती है लेकिन विलासिता यहीं समाप्त नहीं होती है पर्सनल बटलर्स आपकी हर इच्छ पूरी करते हैं जबकि हरमेश सुविधाओं से सुसजित भव्य संगमर्मर के पात रूह एक S.P.A. जैसा एक्स्पिरियंस प्रदान करते हैं बुर्ज अल अरब को अकसर गलती से सेवन स्टार होटेल कहा जाता है वास्तव में कोई भी ओफिशल रेटिंग सिस्टम साथ स्टार्स नहीं देता है ये भ्रांती होटेल की असाधारन सर्विस और शानदार पेशकशों पर प्रकाश डालती है जो उच्चतम फाइव स्टार प्रतिष्ठानों के मानकों को भी पार कर जाती है बुर्ज अल अरब को अपनी योगिता साबित करने के लिए स्टार्स की आवश्यक्ता नहीं है इसकी प्रतिष्ठा ही काफी है जिस क्षण से आप पहुँचते हैं चाहे शोफर्ड रोल्स रॉइस द्वारा या एक डेडिकेटेड हेलिकॉप्टर ट्रांसफर द्वारा आपके साथ रॉयल्टी जैसा व्यवहार किया जाता है यहां स्टाफ टु गेस्ट रेशो दुनिया में सबसे ज्यादा है यह सुनिश्चित करते हुए कि हर जरूरत को एफिशिंसी और शालींता के साथ पूरा किया जाता है परस्नलाइज सर्विस के प्रती यह समर्पर होटेल की बेजोर दिलासिता के साथ मिलकर बुर्ज अल अरब को एक सच्चे आइकॉन का दर्जा देता है भाग पांच एक पाक ग्रह यात्रा उत्तम भोजन के अनुभव बुर्ज अल अरब में भोजन करना वास्तव में इंद्रियों के लिए एक रोमांच है होटेल में नौ वर्ल्ड क्लास रेस्टरांट्स हैं जो हर एक यूनीक कलिनरी एक्सपिरियंस प्रदान करते हैं अल महारा के अंडर वॉटर एंबियांस से जहां आप समुद्री जीवन से घिरे हुए भोजन करते हैं आल मुन्ताहा की खगोलिय उंचाईयों तक दुबई के शांदार क्षितिज के मनोरम द्रिश्य प्रस्तुत करते हुए यहां हर भोजन एक उत्सब है नेथन आउटलॉ एट आल महारा में उत्तम समुद्री भोजन का आनंद लें आल मुन्ताहा में आधनिक फ्रेंच व्यंजनों का स्वाद लें या जुन्सूई में जैपनीस टैपन्याकी की नाटकी यता का अनुभव करें हर रेस्टरांट में मिशिलिन स्टार्ड शेप्स हैं जो दुनिया भर से मंगवाए गए बहतरीन इंग्रेडियंट्स का ही उप्योग करते हैं वाइन लिस्स भी उतनी ही प्रभावशाली हैं जिन में रेर विंटिजर्स और प्रतिष्ठित लेबल्स हैं भागच्य अद्वितिय पैनोर्मा उपर से नजारें दुबई के लुभावने द्रिश्यों के लिए अरेबियन गल्फ से 210 मीटर उपर स्थित बुर्जल अरब के हेलिपैड पर जाए कभी एंड्रे अगसी और रोजर फेडरर के लिए एक टेनिस कोर्ट, हेलिपैड अब प्राइविट डिनर्स, शादियों और जीवन में एक बार मिलने वाले फोटो अपरटूनिटीज के लिए एक कोबिटिट स्पॉर्ट है कल्पना कीजिए कि अरेबियन गल्फ के अनंत नीलेपन के साथ अपनी शादी की बाउस का आदान प्रदान करना या सूरज ढूपते समय शेंपेइन की चुस्की ले जो आस्मान को रंगों से भादेता है हेलिपैट से नजारे अध्वितिये जो पाम जुमेरा और बुर्ज खलीफा सहित दुबई के आइकॉनिक स्काइलाइन का 360 डिग्री पैनोरामा प्रस्तुत करते हैं बुर्जल अरब में विश्राम और मनोरंजन नई उंचाईयों तक पहुँचते हैं होटेल में दो स्विमिंग पूल्स हैं, एक इंडॉर और एक आउटडॉर, दोनों ही लुभावने दृष्षि प्रस्तुत करते हैं असावन एस्पा में आराम करें, जहां पारम परिक अरबी उपचार आध्वनिक वेलनेस टेकनीक से मिलते हैं गोल्ड इनक्यूस्ट मसाज के साथ खुद को लाड़ प्यार करें, या पारम परिक तुर्की स्नाथ, हमाम में अपनी इंड्रियों को फिर से जीवन्द करें जो लोग अक्टिव रहना पसंद करते हैं, उनके लिए बुर्ज अल अरब एक अत्याद्वनिक फिटनेस सेंटर प्रदान करता है, जहां पर्सनल ट्रेनर्स भी उपलब्ध हैं वाटर स्पोर्ट्स के शौकीन होटेल के दर्वाजे पर ही जेट स्कींग से लेकर सेलिंग तक, कई तरह की एक्टिविटीज का आनंद ले सकते हैं बुर्ज अल अरब का आकर्शन इसकी शानदार सुविधाओं और आर्किटेक्ट्रल भव्यता से कहीं आगे तक फैला हुआ है ये दुबई की महत्वा कांक्षा, उत्कृष्टता की निरंतर खोज और सपनों को हकीकत में बदलने की क्षमता का प्रतीक है होटेल ने अंगिनत हस्तियों, गणमान्य व्यक्तियों और राष्ट्रा ध्यक्षों की मेजबानी की है, जिसके एक ग्लोबल आइकॉन के रूप में अपनी स्थिपी मजबूट हुए है सिर्फ एक होटेल से कहीं बढ़ा कर बुर्ज अल अरब एक सांस्कृतिक लैंड मार्क बन गया है, जो दुबई आने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए एक मस्ट सी डेस्टिनेशन है इसकी इमिज तुरंत पहचानने योग्य है, पोस्ट कार्ड्स, सूवनियर्स और अंगिनत इंस्टाग्रेम फीट्स पर छाई हुई है बुर्जल अरब मानविय सरलता का प्रमान है और मध्य पूर्व के केंद्र में विलासिता का प्रतीक है बुर्जल अरब केवल ठहरने की जगह नहीं है, यह अपने आप में एक डेस्टिनेशन है जिस क्षण से आप अंदर कदम रखते हैं, आपको अद्वितिय विलासिता और परस्नलाइज सर्विस की दुनिया में पहुँचा दिया जाता है चाहे आप होटेल के नौ रेस्टरांट्स में से किसी एक में कलिनरी मास्टर पीस का आनंद ले रहे हों, हेलिपैड से पैनोरामिक व्यूज का आनंद ले रहे हों, या बस अपने लगजूरिय स्वीट में आराम कर रहे हों बुर्ज अल अरब में बिताया गया हर पल अविस्मरणिय होता है बुर्ज अल अरब बकिट लिस्ट से किसी चीज को पूरा करने के बारे में नहीं है ये लक्जुरी के एक नए स्तर का अनुभव करने के बारे में है जो आपके जाने के बाद भी आपके साथ रहता है ये उन यादों को बनाने के बारे में है जो जीवन भर रहेंगी अपने आकिटेक्चुरल चमतकारों और शांदार पेशकशों के लिए प्रसिद्ध शहर में बुर्ज अल अरब अलग ही दिखता है ये दुबई की महत्वा कांक्षा, उत्कृष्टता की निरंतर खोज और अपने ओडेशिस विजिन से दुनिया को मंत्र मुग्ध करने की क्षमता का प्रतीक है सिर्फ एक होटेल से कहीं बरकर बुर्ज अल अरब एक एक्सपीरियेंस है अद्वितिये विलासिता और भव्यता की दुनिया की यात्रा है चाहे आप इसकी आर्किटेक्ट्रल ब्रिलियंस, इसकी लग्जूरियस अमेनिटीज या इसके उत्तम भूजन के अनुभवों के लिए आकर्शित है बुर्ज अल अरब एक अविस्मरणिये प्रवास का बादा करता है ये एक ऐसी डेस्टिनेशन है जो लग्जूरि के अर्थ को फिर से परिभाशित करती है एक ऐसी जगह जहां दुबई की जहीमलाती रेत के बीच सपने हकीकत बन जाते है जरा सोचो दुबई की गर्माहट वाली धूप में चमकता हुआ अरेबियन गल्फ का नीला पानी अचानक समुद्र से एक नजारा उभडता है एक ऐसी सनरचना जो इतनी शानदार, इतनी लुभावनी है कि यह शहर के क्षितिज को ही नया रूप दे देती है यह है बुर्ज अलरग जो कभी एक साधारन मच्वारा गाव था रेगिस्तान की रेट से उठकर एक वैश्विक प्रतीक बन गया है इसकी कहानी महत्वा कांक्षा, नवाचार और असाधारन की निरंतर खोज की कहानी है विशाल, गगन, चुम्बी, इमारतों से लेकर मानव, निर्मित, ध्वीपों तक दुबई मानविय कल्पना की सीमाओं को फिर से परिभाशित करता है दुनिया के कोने-कोने से यात्रियों को इस रेगिस्तानी शहर में क्या खिंचता है क्या यह लगजरी शॉपिंग और आलीशान होटलों का आकर्शन है या शायद विशाल अरब रेगिस्तान में रुमांच का वादा दुबई विरोधा भासों का शहर है जहां प्राचीन परंपराएं भविश्य की सोच से मिलती है हर आगंतुक के लिए एक अनोखा और अविस्मरणिय अनुभव प्रदान करती है मेरे साथ आईए हम इस मनोरम शहर के केंदर में उतरते हों इसकी जीवंत संस्कृती, स्थापत के चमतकारों और दुबई को अपना घर कहने वाले लोगों की कहानियों की खोज करते हैं आइए हम दुबई के परिवर्तन के पीछे के रहस्यों को उजागर करें और हमारे लगातार बदलते संसार में इसके स्थान पर विचार करें दुबई के चमकदार आवरण के पीछे एक ऐसा शहर है जो अपनी अर्बी विरासत में गहराई से नहित है अमीराती संस्कृती की उर्जा बस्ताकिया के एतिहासिक जिले में फलती फूलती है इसकी घुमावदार गलियां और पारमपरिक हवा टौवर घर हैं यहां समय मानो धीमा हो जाता है क्योंकि मसालों की खुश्बू और अर्बी संगीत की लयवद्ध ध्वनियाव हवा में तैरती है एक पारमपरिक अमीराती घर के अंदर कदम रखें और अर्बी आतित्य की गर्म जोशी के साथ आपका स्वागत किया जाएगा सुगंधित अर्बी कॉफी और खजूर का प्याला साजह करते हुए उन बातचीतों में शामिल हो जो परिवार, समुदाय और सम्मान के मूल्यों को प्रकट करती हैं जो अमीराती समाज में गहराई से नहित है अपने तीब्र आधुनिकी करण के बावजूद दुबई एक ऐसी जगह बनी हुई है जहां प्राचीन परमपराओं का सम्मान और सनरक्षन किया जाता है यह एक ऐसा शहर है जहां आप एक पल रेगिस्तान में बाज की उडान देख सकते हैं और अगले ही पल नवीनतम तक्नी की नवाचारों पर अचंभा कर सकते हैं दुबई का क्षितिज एक वास्तु शिल्प टेपेस्ट्री है जो इसलामी परमपरा और भविश्य के डिजाइन के धागों को एक साथ बुनता है जुमेराह मस्जिद के सुन्दर वकरों से लेकर गुरुत्वा कर्शन रहित बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे उंची इमारत तक शहर में स्थापत्य शैली का एक उदार मिश्रण है दुबई मरीना के किनारे टहले जो मानविय सरलता का प्रमाण है जहां चिकना गगन चुम्बी इमारतें तट से उपर उठती हैं उनके कांच के अग्रभाग नीले पानी को दर्शाते हैं प्रत्येक इमारत इंजीनिरिंग का एक चमतकार है जो संभव की सीमाओं को आगे बढ़ाती है फिर भी इन आधुनिक चमतकारों के बीच पारंपरिक इसलामी वास्तुकला अपनी जगह पाती है मस्जिदों और विरासत स्थलों को सुशोभित करने वाले जटिल ज्यामितिय पैटर्ण और सुलेख दुबई की सम्रिद्ध सांस्कृतिक विरासत की याद दिलाते हैं पूर्व और पश्चिम के चौराहे पर दुबई की रणनीतिक स्थिती ने इसे व्यापार और वानिज्ज के लिए एक वैश्विक केंद्र बना दिया है शहर के चहल पहल भरे बाजार या पारमपरिक बाजार एक इंद्रियों को प्रसन्नता देने वाला अनुभव हैं जो पुराने दुबई के दिल की एक ज़लत पेश करते हैं मसालों की महक से सराबोर देरा स्पाइस सूक की तंग गलियों की भूल भुलईया में खुद को खोदें दुनिया भर के केसर, लोभान और अन्य खजानों के लिए मोलभाव करें और सदियों से चली आ रही सौदेबाजी की कला का अनुभव करें दुबई गोल्ड सूक में सोने के आभूशनों के चमकदार प्रदर्शनों से चका चौंध हो जाएं जो दुबई की सोने के शहर के रूप में प्रतिष्ठा का प्रमाण है पारंपरिक अमीराती डिजाइनों से लेकर आधुनिक प्रतियों तक हर किसी को आकरशित करने के लिए कुछ न कुछ है भाग पांच चका चौंध से परे छिपे हुए रतनों से परदा उठाना जहां दुबई अपने शांदार प्रसाद के लिए प्रसिद्ध है वहीं शहर में छिपे हुए रतन भी हैं जो इसके प्रामाणिक चरित्र की एक जलक पेश करते हैं चका चौंध और ग्लैमर से परे उद्यम करें और दुबई के एक अलग पक्ष की खोज करें दुबई क्रीक के पार एक अब्रा की सवारी करें एतिहासिक जलमार्ग जो शहर को दो अलग-अलग शेत्रों में विभाजित करता है देरा और बुर दुबई जैसे ही आप पानी के साथ साथ सरकते हैं धो पारंपरिक लकडी की मालवाहक नावों की हलचल भरी गतिविधी को देखें जो आज भी क्रीक पर चलती है शहर की हलचल से बचें और अलफ़हीदी एतिहासिक पडोस का अन्वेशन करें इसके बहाल किये गए पवन टौवर घरों, कला दीर घाओं और सांस्कृतिक केंद्रों के साथ यह पडोस इस बात की एक ज़लक पेश करता है कि तेल की खोच से शहर के बदलने से पहले दुबई में जीवन कैसा था? भाग, छै, स्वादों की एक जहांकी दुबई में पाक कला का रोमांच दुबई संस्कृतियों का एक पिघलने वाला बरतन है और इसका पाक ग्रिह द्रिश्य इस विविधता को दर्शाता है मिशेलिन तारांकित रेस्तरां से लेकर साधारन स्ट्रीट फूर्ड स्टॉल तक दुबई एक गैस्ट्रोनॉमिक यात्रा प्रदान करता है जो आपकी स्वाद कलिकाउन को मोहित कर लेगी सुगंधित मसालों, धीमी गती से पके हुए मीट और सुगंधित चावल के व्यंजनों पर जोर देने के साथ अमीराती व्यंजनों के सम्रिद्ध स्वादों का आनंद ले मचबोस जैसे पारंपरिक व्यंजनों का नमूना लें, मांस या मचली के साथ एक स्वादिष्ट चावल का व्यंजन और लुकैमाद, खजूर के शीरे के साथ बुंदा बांदी मीठे पकोडे भारतीय करी से लेकर जापानी सुशी से लेकर इतालवी पास्ता तक के विकल्पों के साथ शहर के विविद पाक ग्रिह परिद्रिश्य का अन्वेशन करें दुबई एक ठाने के शौपीन लोगों के लिए स्वर्ग है, जहां आप दुनिया के हर कोने से जाय के पासकते हैं जो चीज वास्तव में दुबई में जान फूंकती है, वह हैं यहां के लोग अमीराती नागरिकों से लेकर 200 से अधिक देशों के प्रवासियों तक दुबई संस्कृतियों और दृष्टिकोणों का एक पिघलने वाला बर्तन है बाजारों में एक स्थानिय दुकांदार के साथ बातचीत शुरू करें और उनके जीवन और दृष्टिकोण में अंतर दृष्टिक प्राप्त करें दुनिया भर से दुबई आय प्रवासियों की कहानियों को सुने जो शहर के अवसरों और महानगरिय माहौल से आकर्शित हुए है दुबई जीवन के सभी क्षेत्रों के लोगों के सपनों और आकांक्षाओं पर बना शहर है यह एक ऐसी जगए है जहां सांस्कृतिक सीमाई धुंदली हो जाती है और विविध प्रिष्ट भूमी के लोग एक जीवन्त और गतिशील समाज बनाने के लिए एक साथ आते हैं दुबई का तेजी से उदय अपनी चुनोतियों के बिना नहीं रहा है शहर के तेजी से विकास ने स्थिर्ता, सामाजिक समानता और इसकी सांस्कृतिक विरासत के संरक्षन के बारे में सवाल खड़े किये हैं जैसे जैसे दुबई का विकास और विकास जारी है, इस विकास के पर्यावरण पर और यहां रहने और काम करने वाले लोगों के जीवन पर पढ़ने वाले प्रभाव पर विचार करना महत्वपूर्ण है। संतुलन बनाना आवश्यक है। संतार विकसित हो रहा है और फिर से कलपना कर रहा है कि क्या संभव है। इसका महत्वा कांक्शी और आगे की सोच वाला द्रिष्टिकोन दुनिया भर के शहरों के लिए प्रेरणा का काम करता है। दुबई की वैश्विक उपस्थिती लोगों, विचारों और संस्कृतियों को जोडने की अपनी क्षमता का प्रमाण है। ये एक ऐसा शहर है जो भविश्य को आकार दे रहा है और विश्व मंच पर एक अमिट छाप छोड़ रहा है। चाहे आप दुबई के शांदार प्रसादों, उसके सांस्कृतिक खजाने या उसकी जीवंत उर्जा के लिए तैयार हों, ये शहर निश्चित रूप से एक अविस्मरणिय च्छाप छोड़ेगा। दुबई एक ऐसी जगए है जहां सब कुछ संभव है और सपनों की कोई सीमा नहीं है। तो आईए, सोने के शहर का अन्वेशन करें और इस रेगिस्तानी नखलिस्तान में आपका इंतजार कर रहे जादू की खोज करें।